Hello friends, welcome back to engineering knowledge. Friends, आज हम लोग देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रेफ्रिजरेशन चैप्टर की, जो कि इंटरव्यू के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है या फिर इंटरव्यू में पूछे गए हैं या, या फिर पूछे जा सकते हैं। तो आज हम लोग देखेंगे कुछ ऐसे ही क्वेश्चंस रेफ्रिजरेशन चैप्टर से, ठीक है। तो पहला जो क्वेश्चन आता है वो है डिफाइन रेफ्रिजरेशन, या फिर पूछा जा सकता है व्हाट इज रेफ्रिजरेशन। तो रेफ्रिजरेशन क्या है, देखिए, refrigeration may be defined as a process of producing cold by extracting heat from a body or space and heat thus removed is rejected to atmosphere or space. मतलब क्या है, मतलब, अ, रेफ्रिजरेशन से क्या होता है, इसको हम लोग कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि ये एक प्रोसेस होता है जिससे हम लोग, अ, कोल्ड प्रोड्यूस करते हैं या ठंडा प्रोड्यूस करते हैं किसी भी, अ, बॉडी के अंदर या किसी भी स्पेस में। कैसे? बाय एक्सट्रैक्टिंग हीट, मतलब उससे हीट को निकाल के, और जो हीट निकालेंगे उसको कहाँ पे भेजेंगे, उसको एटमॉस्फेयर में भेजेंगे या फिर हम लोग बोल सकते हैं सिंक में भेजेंगे, ठीक है। तो ये क्या डेफिनेशन ऑफ रेफ्रिजरेशन, ये आपको पता होना चाहिए। तो उसके इमीडिएट बाद आपको ये पूछा जा सकता है कि what is mechanical refrigeration. By machine, कोई भी मशीन यूज करके हम लोग कोई भी कोल्ड प्रोड्यूस कर रहे हैं उसी को हम लोग मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन बोलते हैं सिंपली, ठीक है। तो इसी के अराउंड, अ, एक और क्वेश्चन आ जाता है कि रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या होता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत सारे इंटरव्यूज में पूछे भी गए हैं कि रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या होता है, ठीक है। तो रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या है कि it is the amount of heat which is to be extracted from storage space in order to maintain lower temperature. मतलब हमारे पास अगर कोई भी स्पेस हो या फिर कोई भी स्टोरेज हो जिसमें हम लोग चाहते हैं कि मतलब कोई भी टेम्परेचर मेंटेन करे, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, जो हीट हम लोग, अ, एक्सट्रैक्ट करेंगे या फिर जो हीट हम लोग निकालेंगे वहां से, जो अमाउंट ऑफ हीट निकालेंगे उस अमाउंट ऑफ हीट को हम लोग बोलते हैं रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टाइप के क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है इंटरव्यू में। तो इसी के बाद आपको पूछा जा सकता है कि बहुत सारे रेफ्रिजरेशन सिस्टम होते हैं, तो, अ, कितने सारे रेफ्रिजरेशन सिस्टम होते हैं या फिर, अ, टाइप्स ऑफ रेफ्रिजरेशन सिस्टम आपको पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे basically, a, three types of refrigeration system होता है। अ, पहला होता है वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन सिस्टम, आपको पता भी है वीसीआरएस सिस्टम हम लोग बोलते हैं उसको। उसके बाद होता है वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम, जिसको हम लोग बोलते हैं वीएआरएस सिस्टम, ठीक है। और आखिर में जो होता है वो होता है एयर रेफ्रिजरेशन सिस्टम, ठीक है। ये तीन टाइप के रेफ्रिजरेशन सिस्टम होते हैं। उसके बाद जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है वो होता है कि, कि what are the basic units of mechanical refrigeration systems. Basic unit system मतलब, अ, जो प्रोसेस होते हैं हमारे रेफ्रिजरेशन सिस्टम में, वो प्रोसेसेस क्या होता है, मतलब वो जो स्टेजेस होते हैं रेफ्रिजरेशन सिस्टम में वो स्टेजेस क्या होता है, अ, और हम लोग बोल सकते हैं बेसिक यूनिट्स भी बोल सकते हैं, ठीक है।
तो यूनिट्स क्या क्या होते हैं? पहला तो होता है इवापोरेटर, एक इवापोरेटर होता है, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं कूलिंग यूनिट, वो कूल करता है, ठीक है। उसके बाद होता है क्या, और कंप्रेसर, एक कंप्रेसर होता है जो जो हमारा एयर होता है, मतलब गैस होता है, उसको कंप्रेस करते हैं, ठीक है। उसके बाद होता है कंडेंसर। लास्ट में एक एक्सपांशन डिवाइस होता है जो कि जो हमारा गैस होता है उसको एक्सपांड करता है, मतलब जो टेम्परेचर होता है और जो प्रेशर होता है वो डिक्रीज कर देता है, ठीक है। तो इन चार बेसिक यूनिट्स होते हैं किसी भी मैकेनिकल रेफ्रिजरेशन सिस्टम में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि जो रेफ्रिजरेशन के यूनिट होता है वो क्या है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, इंटरव्यूअर आपको कभी भी पूछ सकते हैं कि रेफ्रिजरेशन यूनिट क्या है और यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन क्या है। तो जैसे कि हमारे मैकेनिकल डिवाइसेस के लिए जो पावर है, पावर का यूनिट हम लोग बोलते हैं हॉर्स पावर, ठीक है। तो इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट के लिए हम लोग क्या बोलते हैं कि किलोवाट और मेगावाट हम लोग बोल सकते हैं, ठीक है, पावर की यूनिट। तो वैसे ही जो यूनिट ऑफ रेफ्रिजरेशन होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, टन्स ऑफ रेफ्रिजरेशन, ठीक है, टन्स ऑफ रेफ्रिजरेशन। इसके साथ ही एक क्वेश्चन आपको पूछा जाता है कि वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन क्या है। तो ये बहुत, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन क्या है। तो, तो देखिए वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन क्या है, it is amount of heat which is to be extracted from one ton of water at zero degree centigrade in order to convert it into ice at zero degree centigrade in twenty four hours. तो इसका मतलब क्या है, तो मान लीजिए कि अगर हमारे पास एक टन ऑफ वाटर है तो हम अगर उस एक टन ऑफ वाटर को एक टन ऑफ आइस में कन्वर्ट करना चाहते हैं 24 आवर्स में, तो जितना सारा अमाउंट ऑफ हीट हमें उस वाटर से निकालना पड़ेगा या फिर एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, उसी को हम लोग बोलते हैं वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन। और ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड की बात हो रही है, ये जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में ही होगा, ठीक है। तो ये गया वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन, ठीक है। उसके बाद जो आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि टाइप ऑफ रेफ्रिजरेंट्स क्या है, कितने सारे टाइप्स के रेफ्रिजरेंट्स होते हैं हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो ये क्या होता है, हमारे पास बेसिकली दो टाइप्स के रेफ्रिजरेंट्स होते हैं, एक होता है प्राइमरी रेफ्रिजरेंट्स और दूसरा होता है सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट्स, ठीक है। तो जो प्राइमरी रेफ्रिजरेंट्स होता है वो क्या होता है, को जो डायरेक्टली जो हमारा हीट होता है, मान लीजिए हमारे पास कोई स्टोरेज है, कोई भी स्पेस है, उससे हम लोग हीट निकालना चाहते हैं, तो वो क्या करता है, प्राइमरी रेफ्रिजरेंट डायरेक्टली हीट को एब्जॉर्ब कर लेता है स्टोरेज स्पेस से और वहां पे कूलिंग प्रोड्यूस करता है। और ये जो प्रोसेस होता है ये एक साइकिल के अंदर होता है, ठीक है। जैसे कि हम लोग अभी बोले थे कि पहले कंप्रेसर होता है, उसके बाद कंडेंसर होता है, एक्सपेंशन वाल्व होता है, इवेपोरेटर होता है। तो ये जो प्रोसेस होता है एक साइक्लिक प्रोसेस में हो रहा है, तो ये प्राइमरी रेफ्रिजरेंट का काम है, ठीक है। और सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट क्या करता है कि जो सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट होता है वो पहले ठंडा होता है प्राइमरी रेफ्रिजरेंट के हेल्प से, ठीक है। तो primary secondary refrigerant primary refrigerant के हेल्प से पहले ठंडा होता है, उसके बाद ये जो ठंडा होता है ये जो हमारे स्टोरेज है या फिर स्पेस है उसको ठंडा करता है सेकेंडरीली, मतलब पहले प्राइमरी रेफ्रिजरेंट से ये ठंडा होता है, उसके बाद जो स्टोरेज होता है हमारा, जो स्पेस होता है उसको ठंडा करता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट, ठीक है।
तो उसके बाद रेफ्रिजरेंट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये आखिरी क्वेश्चन है। मेरे क्वेश्चंस तो बहुत सारे पूछे जा सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। तो जो क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं कि डेजिग्नेशन ऑफ़ रेफ्रिजरेंट्स क्या है, कि रेफ्रिजरेंट्स के डेजिग्नेशन क्या है, ये आपको ऑनलाइन टेस्ट में भी पूछा जा सकता है या फिर इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है कि देखिए कि डेजिग्नेशन ऑफ़ रेफ्रिजरेंट्स क्या है। तीन टाइप्स के डेजिग्नेशन होता है। पहला तो केस ए हो गया। केस ए में क्या होता है, जैसे कि जो है रेफ्रिजरेंट सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है, मतलब जो जितने सारे सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन हम लोग यूज करते हैं एज ए रेफ्रिजरेंट, उनको केस ए में हम लोग पकड़ते हैं। जैसे कि आर इलेवन हो गया, आर ट्वेल्व, इस टाइप के रेफ्रिजरेंट को हम लोग केस ए में शामिल करते हैं। और देखिए जो केमिकल फॉर्मूला है वो क्या है, C M H N F P C L Q. ये जो है यहाँ पे देखिए कार्बन, हाइड्रोजन, फ्लोरीन और क्लोरीन है, और इसको हम लोग जो एम, एन, पी और क्यू है इनका वैल्यू दिया रहेगा आपके पास। और आप कैसे पता करेंगे कि ये, ये जो रेफ्रिजरेंट्स है ये केस ए की रेफ्रिजरेंट्स है, तो देखिए यहाँ पे आर है, यहाँ पे नीचे देख, देख सकते हैं कि R M minus one N plus one P, तो यहाँ पे आपको वो वैल्यू पुट करना पड़ेगा जो दिया रहेगा आपको, और उसी के हिसाब से आपको जो डेजिग्नेशन होगा उस वो मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि R one one, R one two S, इस तरीके से। उसके बाद आते हैं केस टू, केस जो टू है या फिर बी है, उस, उसको जो कि है अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो पहले था सेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, अभी हो गया अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। और यहाँ पे जो केमिकल फार्मूला है वो है C M H N F P C L Q. तो देखिए इसका डेजिग्नेशन कैसे निकालेंगे, आपको ये दिया रहेगा कि मान लीजिए सी एम की जगह पे दिया C two H two F one C L one, ऐसा दिया रहेगा आपको। तो उसके, उसके हिसाब से आपको ये एम एन पी और क्यू इसके वैल्यू जो है इसको पुट करना पड़ेगा इस डेजिग्नेशन के फॉर्मूला में, और उसके बाद आपको मिल जाएगा कि इसका डेजिग्नेशन क्या होगा, इस रेफ्रिजरेंट का डेजिग्नेशन क्या होगा, ठीक है। उसके बाद आता है केस सी, जिसको हम लोग बोलते हैं रेफ्रिजरेंट is inorganic compound. जैसे कि मान लीजिए हमारे पास होता है अमोनिया होता है, वाटर, एयर, ये सारे हैं इनऑर्गेनिक कंपाउंड, जिसको आप लोग डेजिग्नेशन में लिखेंगे इस तरीके से कि आर सेवन हंड्रेड, मतलब जितने सारे इनऑर्गेनिक कंपाउंड होंगे सभी में आर सेवन हंड्रेड प्लस होगा, मतलब मान लीजिए seven hundred one, seven hundred two, seven hundred three इस तरीके से होगा, सेवन हंड्रेड से नीचे कुछ नहीं होगा। तो इसको भी हम लोग लिख सकते हैं ऐसे। तो ये गया डेजिग्नेशंस ऑफ रेफ्रिजरेंट्स। तो फ्रेंड्स ये जितने सारे क्वेश्चंस मैंने अभी डिस्कस किए आपके साथ कि रेफ्रिजरेंट्स, रेफ्रिजरेशन से इस टाइप के क्वेश्चन ही ज़्यादातर पूछे जाते हैं इंटरव्यूज में या फिर ऑनलाइन टेस्ट में भी आपको टेक्निकल जो आपका सेक्शन होगा वह उसमें पूछा जा सकता है, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो मेरी पसंद आई है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा, और मुझे बताती रहिएगा कि आप लोगों को किस तरीके की वीडियो चाहिए और मैं किस तरीके की वीडियो से आपको हेल्प कर सकता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज के लिए इतना ही फ्रेंड्स, जय हिंद।